कल भाजपा की केंदर सरकार ने CA लागू करने का नोटिफिकेशन जारी किया है 10 साल देश पे राज करने के बाद एन चनाव के पहले इन लोगों को CA की बात करनी पड़ रही है अगर 10 साल में कुछ अच्छा काम कर लेते तो शायद आज CA की जगे अपने कामों पे वोट मांग रहे होते ये CA आखिर है क्या? BJP की केंदर सरकार का कहना है कि तीन देश बांगलदेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान इन तीन देशों के अल्प संख्यक जो हैं, वो अगर भारत की नागरिक्ता लेना चाहें तो उन्हें भारत की नागरिक्ता दे दी जाएगा BJP वाले पूरी दुनिया से बिल्कुल उल्टा चल रहे हैं पूरी दुनिया में कोई भी देश अपने पड़ोसी देशों के गरीबों को अपने घर नी लाना चाहता पड़ोसी देशों के लोगों को अपने देश में आने से रोकने के लिए पूरी दुनिया में हर देश तरह तरह के कानून बनाता है, बॉर्डर पे दिवारे लगाता है, बॉर्डर पे बिजली की तारे लगाई जाती है, ताकि पड़ोसी देश का कोई भी विक्ति हमारे देश के अंदर ना सके है, बीजेपी शायद अकेली पार्टी है पूरी दु भारत के तो धेरो लोग बेघर हैं, लेकिन बीजेपी वाले पाकिस्तान से लोगों को लाके उन्हें भारत में बसाना चाते हैं, उनको घर देना चाते हैं, कौन देगा इनको रोजगार, कहां बसाओगे इनको, बीजेपी वाले अपने घर में बसाएंगे क्या इनको, इन कल भाजपा की केंद्र सरकार ने सीए लागू करने का नोटिफिकेशन जारी किया है दस साल देश पर राज करने के बाद एन चनाव के पहले इन लोगों को सीए की बात करनी पड़ रही है अगर दस साल में कुछ अच्छा काम कर लेते तो शायद आज सीए की जगे अपने काम पे वोट मांग रहे होते हैं आज देश के सामने सबसे बड़ी समस्या महंगाई और बेरोजगारी की है किसी को भी घर चलाना मिश्किल हो रहा है इतनी ज्यादा महंगाई हो गई है कमर तोड महंगाई हो रही है उधर हमारी युवा दरदर की ठोकरे खा रहे हैं रोजगा वात है है यह सिए आखिर है क्या बीजेबी की केंदर सरकार का कहना है कि तीन देश बांगलादेश पाकिस्तान और अफग हानिस्तान इन तीन देशों के अल्प संख्यक जो है वो अगर भारत की नागरिक्ता लेना चाहें तो उन्हें भारत की नागरिक्ता दे दी जाएगी, इसका मतलब बड़ी संख्या में, यहां से अल्प संख्या को को हमारे देश में लाया जाएगा, उनको रोजगार दिये जाएंगे, उनके लिए घर बनाये जाएंगे, उनको यहां बसाया जाएगा, अजीब बात है ना, बीज़ेपी केंदर स सरकार से हमारे बच्चों को रोजगार दिये नहीं जा रहे पाकिस्तान से लोगों को लाके उनके बच्चों को रोजगार देना चाते हैं हमारे लोगों के पास तो घर नहीं है भारत के तो धेरों लोग बेघर हैं लेकिन बीजेपी वाले पाकिस्तान से लोगों को लाके उन भारत में बसाना चाहते हैं, उनको घर देना चाहते हैं, हमारे रोजगार उनके बच्चों को देना चाहते हैं, हमारे हक के घर उनमें पाकिस्तानियों को बसाना चाहते हैं, भारत सरकार का जो सरकारी पैसा हमारे परिवार और देश के विकास पर खर्च होना चाहिए, वो प पैसा पाकिस्तानियों को भारत में बसाने पर खर्च किया जाएगा इन तीन देशों में लगबग धाई से तीन करोड अलप संख्यक हैं यह तीनों बहुत गरीब देश हैं जैसे भारत के दर्वाजे खुलेंगे इन तीन देशों से भारी भीड हमारे भारत में आ जाएगी अगर इन धाई तीन करोड में से डेड़ करोड लोग भी भारत आ गए तो कौन देगा इनको रोजगार कहां बसाओगे इनको बीजेपी वाले अपने घर में बसाएंगे क्या इनको इनके अपने घर में रखेंगे क्या इनको बीजेपी वाले देंगे क्या इनको रोजगा कौन देगा इनको रोजगार तो प्रशन उठता है कि बीजेपी ऐसा क्यों कर रही है कही लोगों से मैंने बात कि कुछ लोगों का कहना है कि ये पूरा का पूरा खेल वोट बैंक बनाने की गंदी राजनीती है इन तीनों देशों से डेड़ दो करोड लोगों को अगर भारत ले आया गया और उनको चुन-चुन के इस तरह से देश के अलग-अलग भागों में बसाया गया जिससे जहां-जहां बीजेपी के वोट कम है वहां जुगियां डालके अगर इन लोगों को वहां बसाया गया तो वहां बीजेपी का एक पक्का वोट बैंक तयार हो जाएग बीजेपी के वोट बढ़ जाएंगे और आने वाले इस चुनाव में तो नहीं आने वाले भविश्य के चुनाव में बीजेपी को इससे बहुत बड़ा चुनावी फायदा मिल सकता है ऐसा कुछ लोगों का कहना मुझे नहीं पता है यह सचे की गलत लेकिन सबसे बड़ा प् बच्चों को इसराइल भेज रही है इसराइल में हम सब जानते हैं कि उद्ध चल रहा है हमारे बच्चों को युद्ध में धकेला जा रहा है अपने बच्चों को तो रोजगार है नहीं और पाकिस्तानियों को भारत लाके उनके बच्चों को रोजगार देना चाते हो मेर तो ये बात बिल्कुल समझ से परे है बीजेपी वाले पूरी दुनिया से बिल्कुल उल्टा चल रहे हैं पूरी दुनिया में कोई भी देश अपने पडोसी देशों के गरीबों को अपने घर नी लाना चाता पडोसी देशों के लोगों को अपने देश में आने से रोकने के के लिए पूरी दुनिया में हर देश तरह तरह के कानून बनाता है बॉर्डर पे दिवारे लगाता है बॉर्डर पे बिजली की तारे लगाई जाती है ताकि पड़ोसी देश का कोई भी व्यक्ति हमारे देश के अंदर ना सकते हैं बीजेपी शायद अकेली पार्टी है पू भारत के बड़े-बड़े अमीर उद्योगपती और व्यापारी भारत छोड़के चले गए यह लोग भारत में फैक्ट्री चलाया करते थे इंडस्ट्री चलाया करते थे बड़े-बड़े व्यापार किया करते थे लाखों लोगों को नौकरी देते थे रोजगार देते थ यह भारत आएंगे, इनके पास पैसा है, भारत में इंवेस्ट करेंगे, नहीं नहीं, फेक्टरियां खोलेंगे, नहीं नहीं, व्यापार खोलेंगे, अपने बच्चों को रोजगार मिलेगा, यह क्या बत्तमीजी है कि बांगलादेश के, पाकिस्तान के, और अफगानिस्ता दी जाएगी ऐसा नहीं है यह तो शुरुवात है एक बार यह सिलसला चालू हो गया एक बार दर्वाजे खुल गए तो फिर बहुत बड़ी संख्या में पाकिस्तानी और बंगलादेश से लोग भारत में आने लगेंगे आज बीजेपी कहारी है 2014 के पहले आएवे लोगों को इनागरिक्ता दी जाएगी, देख लेना, अगले चनाव में ये बीजेपी वाले इस तारीख को बढ़ा के 2024 कर देंगे, कि 2024 के आएवे पहले वाले लोगों को दी जाएगी और फिर इसे और आगे बढ़ा देंगे, मोट का सबसे जादा खामियाजा उत्तरपूर नौर्थ इस्टन स्टेट्स भुगत रहे हैं खासकर आसाम के लोगों की भाशा और संस्कृती खत्रे में पढ़ चुकी है क्योंकि वहां पे बांगला देश से इतनी बड़ी संख्या के ऊपर इलीगल माइग्रेशन हुआ है अब बीजेपी कह रही है कि इलीगल माइग्रेंट जो आएं उनको हम नागरिक्ता देंगे उनको बसाइंगे असाम में बसाइंगे असाम के लोग बहुत नाराज है एक तरह से देखा है तो हेमंत बिश्व शर्मा जो बीजेपी के मुख्य मंत्री है उन्होंने धोका दिया अपने लोगों को अपने असाम के लोगों की खातिर उन्हें का विरोध करना चाहिए था उन्हें कहना चाहिए था कि असाम के लोगों की संस्कृति और भाशा दोनों खत्रे में यह बि और अगर बीजेपी नहीं मानती तो इसको वापिस नहीं लेती तो इस चुनाव के अंदर बीजेपी के खिलाफ वोट करके आप अपना गुस्सा जाहिर कीजिए नमस्कार